सो, दोस्तों एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। Let's talk about penny stock that can give you two x और फाइव एक्स रिटर्न, राइट। तो स्टॉक का नाम देने से पहले और एक और बात ऐड करूंगा, जो स्टॉक है वो डेब्ट फ्री कंपनी है और करंटली पचास पैसे के आसपास ट्रेड कर रही है। और मुझे क्यों लगता है आपको डेफिनेटली इसको देखना चाहिए, लुकअप। तो बाय करने से पहले और कुछ सेटअप रूल है मेरे, आप उसको प्लीज गो थ्रू कर लेना, चेकआउट कर लेना, क्योंकि देखो penny stock का मतलब क्या होता है मैं आपको सिंपल समझा देता हूँ। आप प्लीज ऐसा पैसा लगाना जो आप लूज, जो अफोर्ड कर सकते हो लूज करने के लिए। मतलब जो पैसा आप लगा रहे हो penny stock में वो जीरो हो सकता है, ये एक सौ एक परसेंट ट्रुथ है, राइट। इसको कोई चेंज नहीं कर सकता। लेकिन अगर आप कुछ तरीके से ट्रेड करोगे, कुछ सेटअप रूल को फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपको अच्छी रिटर्न भी दे सकता है, राइट। तो आगे बढ़ने से पहले, प्रोसीड करने से पहले, अगर आप चैनल में नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। चाहो तो आप मुझे आप ट्विटर टेलीग्राम में भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। चलिए आपको लेके चलता हूँ नेक्स्ट हमारे स्लाइड की तरफ, और आपको एक छोटा सा मैं एक स्टोरी के माध्यम से समझाऊंगा कि कैसे आपको penny stock सिलेक्शन करना चाहिए और आपको उस कैटेगरी में आना चाहिए जिस कैटेगरी में जिसमें टू परसेंट लोग फॉल करते हैं while doing forex, while doing investing, while doing trading, while doing penny stock picking, ठीक है। तो जो भी आप करना चाहते हो प्लीज इसको फॉलो करना, तभी आप उस टू टू परसेंट कैटेगरी में आ पाओगे। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले प्लीज आप इसको एक बार डिस्क्लेमर को रीड कर लीजिए, फाइनेंशियल एडवाइजर से अपनी सलाह ले लेना बिफोर डूइंग एनी इन्वेस्टिंग। और ये जो वीडियो बना रहा हूँ एक एजुकेशन पर्पस है, और अच्छा लगेगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और हाँ चाहो तो डिसलाइक भी कर सकते हो, लेकिन हाँ कमेंट करना ना भूलिएगा कि आपको क्या गलत लगा इसमें, क्या अच्छा नहीं लगा। वो अगर आप करोगे डेफिनेटली मुझे हेल्प करेगा कि मैं उस चीज़ को इम्प्रूव कर सकूँ, ठीक है। अगर आप बताओगे नहीं तो कैसे वो चीज़ इम्प्रूव होगी, ठीक है। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं एक छोटी सी स्टोरी से। दो भाई है, दो भाइयों की स्टोरी है, तो देखिए क्या स्टोरी है, एक बार देख लेते हैं हम। आ, एक भाई का नाम है दीपक, ठीक है। आप देख सकते हो कि वो काफी स्मार्ट है, but never listen carefully and works like a moron. अब मैं उनको मॉरॉन क्यों बोल रहा हूँ, देखिए उसका कुछ रीजंस है, अब वो रीजन एक बार देख लीजिए आप। ये जो दीपक है ये कभी मनी मैनेजमेंट को फॉलो नहीं करता। मनी मैनेजमेंट का मतलब ये नहीं है कि आप सिंपल अगर आप इन्वेस्टिंग कर रहे हो या ट्रेडिंग कर रहे हो या इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हो तो उसी में आपको मनी मैनेजमेंट यूज करना नहीं। मनी मैनेजमेंट आपको हर फॉरेक्स ट्रेडिंग में या आप कोई भी ट्रेड कर लो, कहीं भी ट्रेड कर लो, किसी मार्केट में भी ट्रेड कर लो, आपको मनी मैनेजमेंट तो यूज करना ही पड़ेगा। अगर आप penny stock भी पिक कर रहे हो तो उसमें भी आप मनी मैनेजमेंट यूज कीजिए, राइट। अगर आप नहीं करोगे तो definitely it cost you a lot, ठीक है। अब मनी मैनेजमेंट का मतलब मेरा क्या है यहाँ से, देखिए अगर मान लीजिए आपके पास वन लाख कैपिटल है, मतलब आप वन लाख से इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या आप ट्रेडिंग करते हो, तो आप अपना three to four percent सिर्फ penny stock के लिए ही रखिए। ऐसा नहीं है कि आप टेन से ट्वेंटी परसेंट इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, मतलब एक लाख का बीस हजार रुपये पच्चीस हजार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हो penny stocks में, नहीं, आप मात्र तीन से चार हजार रुपये ही इन्वेस्ट कीजिए penny stock में इन्वेस्ट करने के लिए। उससे ज़्यादा इन्वेस्ट करने की आवश्यकता नहीं। अगर आपकी कैपिटल बड़ी है, मंथली आपकी अर्निंग आ रही है, तो आप छोटा सा पार्ट पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये भी इन्वेस्ट कर सकते हो। मतलब पाँच सौ हज़ार रुपये वो अमाउंट मैं कह रहा हूँ जो आप सुट्टे I mean smoke में उड़ा देते हो, दारू पी के उड़ा देते हो, तो वो इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो, ठीक है। और अगला जो रूल होगा मेरा, जो ये जो हमारे दीपक साहब नहीं फॉलो करते, वो है he he never use proper rule. जो रूल्स है उनको कभी प्रॉपर तरीके से फॉलो नहीं करते हैं और ये हमेशा सोचते हैं कि one penny stock can make me rich. ये बहुत बड़ी लाइन है, one penny stock can make me rich, ये बहुत गलत गलत थिंकिंग है, राइट। आपको जो भी penny stock आप सिलेक्ट करते हो आप उसको डाइवर्सिफाई करो। डाइवर्सिफाई का मतलब क्या होता है, आपने म्यूचुअल फंड में बहुत सुना होगा, उसका मतलब ये है कि आप अलग अलग सेक्टर के अलग अलग penny stock को बाय करो। मतलब एक penny stock में इन्वेस्टमेंट कभी मत करो, अलग अलग स्टॉक्स में इन्वेस्ट करो। अगर एक penny stock जीरो हो जाता है तो एटलीस्ट आपको दूसरा penny stock टू एक्स और थ्री एक्स की रिटर्न देके जा सकता है, इसलिए आप उसको डाइवर्सिफाई करो, जो ज्यादातर लोग नहीं करते हैं। वो हमेशा ये सोचते हैं कि भाई एक penny stock मैंने बाय कर लिया है, अब ये मुझे करोड़पति और अरबपति बना देगा, जो बहुत गलत थिंकिंग है। एटलीस्ट आपको डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा। जैसे मैंने बताया penny stock आप proper gamble trade, gamble trade या गैम्बल इन्वेस्टमेंट आप बोल सकते हो, क्योंकि इनका कोई फ्यूचर नहीं होता है। इसका जब तक कोई टर्न अराउंड स्टोरी नहीं आती है अच्छी, तब तक ये चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। तो इसलिए समझना पड़ेगा आपको कि आपको प्रॉपर यूज करना पड़ेगा मनी मैनेजमेंट और प्रॉपर रूल्स एंड आपको डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा स्टॉक्स में, ठीक है। और एक है ग्रीडी ग्रीड। तो ग्रीडी ग्रीड आप बोल सकते हो कि जब एक penny stock इनको रिच बना सकता है, यही आप बोल सकते हो कि लालच से लालच भरा पड़ा है। तो अगर आप लालच से लालच भरा पड़ा का मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि देखो जो मेरी स्ट्रेटजी है जो मैं यूज करता हूँ, मेरा मेरा मानना यह है कि अगर जो मैंने इन्वेस्टमेंट अमाउंट लगाई है penny stocks में, मान लीजिए मैंने हज़ार रुपये लगाया है penny stock में या दो हज़ार रुपये लगाया है और मुझे हज़ार रुपये के ऊपर ही आपका हज़ार रुपये बन रहा है, मतलब हंड्रेड परसेंट की रिटर्न बन रही है, तो मैं यहाँ पर ग्रीड नहीं करके मैं थोड़ा लॉजिकल थिंकिंग यूज करूंगा और अब जो अपनी इन्वेस्टमेंट वैल्यू होगी मैं उसको विड्रॉ कर लूंगा, मतलब उसको प्रॉफिट बुकिंग कर लूंगा हजार रुपए की, और बाकी हजार रुपए मार्केट में रहने दूंगा फॉर the target of जो भी टारगेट मैं आपको दे रहा हूँ या जो भी टारगेट आपको लगता है कि फ्यूचर में आ सकता है। तो इस तरीके से आपको अपना ग्रीड में कंट्रोल करना पड़ेगा, ठीक है। आशा करता हूँ आपको समझ आया होगा। अगर कुछ भी समझ आ रहा है, अच्छा लग रहा है, डेफिनेटली लाइक कीजिए, right. It gives me a motivation to make this kind of video for you. तो डेफिनेटली आप उसको लाइक कर सकते हो, शेयर करोगे तो डेफिनेटली आपके अपने फ्रेंडों सर्किल के साथ शेयर कीजिए कि पचास पैसे का कोई स्टॉक है जो डेट फ्री भी है और आपको अच्छी रिटर्न दे भी सकता है। उसका नाम मैं अभी रिवील करने करूंगा लास्ट में, तो अंत तक देखना। उस स्टॉक को मैंने खुद बाय किया है, ठीक है, तो तभी मैं दे रहा हूँ, वरना तो क्यों दूंगा ना। अब आगे लेके चलता हूँ आपको मैं दूसरे व्यक्ति की तरफ। उनका नाम विवेक है, स्मार्ट थिंकिंग है, मतलब हमेशा स्मार्ट सोचते हैं। अब इसका मतलब क्या है आगे आपको एग्जाम्पल के तौर में समझाता हूँ। देखिए, ये हमेशा यूज मनी मैनेजमेंट, हमेशा मनी मैनेजमेंट को फॉलो करते हैं। जो भी कैपिटल है one percent two percent investment करते हैं, penny stock हो या इन्वेस्टिंग हो या ट्रेडिंग हो या फोरेक्स ट्रेडिंग भी अगर आप कर रहे हो तो मनी मैनेजमेंट को कभी मत भूलिए। ये आपका मान लीजिए गर्लफ्रेंड है आपकी या वाइफ है आपकी, इसके बिना तो स्टॉक मार्केट में सर्वाइव करना इजी पॉसिबल नहीं है, ठीक है, किसी भी हद तक पॉसिबल नहीं है, ठीक है। आगे लेके चलता हूँ दूसरा, प्रॉपर रूल को फॉलो करते हैं, जो सेटअप रूल बनाए हैं मैंने या खुद आपने जो भी आपके प्रॉपर सेटअप रूल है उसको अगर फॉलो नहीं करोगे तो आपकी लग सकती है। नेक्स्ट जो है हमारा डाइवर्सिफाई इन penny stock, जैसे बताया डाइवर्सिफाई करते हैं penny stocks में और फॉलो the process, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करते हैं। तो आप मुझे खुद बताइए, अगर दीपक और विवेक, अगर इनमें से आप किसी एक व्यक्ति को सेलेक्ट करते हो, ठीक है, तो आप इनमें से बताइए कौन सा व्यक्ति जीतेगा, दीपक जीतेगा, विवेक जीतेगा, ठीक है। और नीचे डेफिनेटली कमेंट करना कि आप किस कैटेगरी में फॉल करती हो, दीपक वाली कैटेगरी में, विवेक वाली कैटेगरी में, या इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। तो डेफिनेटली नीचे रिप्लाई करना कमेंट करके कि आप किस कैटेगरी में फॉल करते हो, ठीक है। तो अंत में आंसर यही रहेगा कि इसमें जीतेगा विवेक ही। क्यों? क्योंकि उसने सब रूल फॉलो करे हैं, मनी मैनेजमेंट फॉलो किया है और लॉन्ग टर्म तक ये टिके रहेंगे, ठीक है। और जो दीपक है मिस्टर, वो शॉर्ट टर्म में तो गेन कर लेंगे प्रॉफिट जो भी करना, लेकिन वो लॉन्ग टर्म तक यहाँ पर नहीं टिके रहेंगे और अंत में उसको मुंह की खानी पड़ेगी, ठीक है। तो इसलिए जो रूल बताया है उनको फॉलो कर लेना। और अंत में ये भी है कि जो penny stocks होते हैं, कोई आपका टेन एक्स दे देगा, कोई आपको फाइव एक्स की रिटर्न दे देगा, लेकिन some will be become zero. ये ये यूनिवर्सल ट्रूथ है कि penny stock जीरो भी होंगे, ठीक है। तो इसको दिमाग में बिल्कुल रखना है कि जो penny stock मैं बाय कर रहा हूँ वो जीरो भी हो सकता है, ये यूनिवर्सल ट्रूथ है, ठीक है। तो उनमें से कोई penny stock आपका टेन एक्स की रिटर्न दे भी सकता है। इसलिए कोई आपके, अगर आपने दस स्टॉक सेलेक्ट किए तो उसमें से आपके पांच या चार जीरो हो जाएंगे, लेकिन चार पांच आपके टेन एक्स भी हो जाएंगे, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो इसको पक्का फॉलो करना, जो सेटअप रूल्स मैंने बताए हैं उस तरीके से फॉलो करना, ठीक है। तो इसलिए स्मार्ट थिंकिंग की तरह काम करना, ऐसे नहीं कि लग गए बस। तो मैंने बता दिया, जैसे नीचे कमेंट करो कि आप विवेक हो, दीपक या इनमें से कोई नहीं हो, ठीक है, नीचे कमेंट करके बताओ, राइट। अब आगे लेके चलता हूँ कि penny stocks क्यों एक अच्छा रिस्क, इसमें कम रिस्क होता है, रिवॉर्ड काफी अच्छा होता है। क्यों मैं बोलता हूँ कि penny stock कम रिस्क रिवॉर्ड वाले होता है, मतलब रिस्क कम होता है, रिवॉर्ड इसमें काफी अच्छा होता है। इसका मतलब यही है यार, देखो जो penny stock मैं आपको दे रहा हूँ पचास पैसे तीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पर आपका जो लो है रिस्क है वो तीस पैसे का है, लेकिन जो प्रॉफिट ऊपर है वो आसमान खुला हुआ है, ठीक है। इस आप बोलोगे सर कि चलो रिस्क रिवॉर्ड तो बढ़िया है इसमें, ये बताओ सर कि पास्ट में कोई penny stock three x two x हुए हैं? तो देखो मैंने कुछ सेटअप लिस्ट बनाई है, लिस्ट मैं आपको नीचे शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, बाकी यहाँ भी मैंने दे रखी है कुछ, ठीक है। तो आपको दिखा देता हूँ कि कौन कौन से स्टॉक तीन एक्स और टू एक्स हुए हैं इसी साल दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस में, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो पहले जो एक स्टॉक है एस ई एल मैन्युफैक्चरिंग, ये साठ पैसे में आसपास ट्रेड कर रहा था लास्ट ईयर, आज ट्रेड कर रहा है दो रुपये पचास पैसे के आसपास। आप चार्ट में जाके देख सकते हो, कुछ यहाँ पर तब्दीली नहीं की गई है, ठीक है। ऐसे रतन इंफ्रा भी है, एक सौ अस्सी के आसपास ट्रेड कर रहा था, आज ये ट्रेड कर रहा है छह रुपए के आसपास। ऐसी आपका बाकी बहुत सारे स्टॉक है हमारे पास, एक यही एग्जांपल नहीं है, बहुत सारे आपको दिखा देता हूँ। ऐसे आपका यूनिटेक भी है, आपका रिलायंस कम्युनिकेशन भी है, सत्रह सतहत्तर पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था और एक रुपये अस्सी पैसे के आसपास आज ये ट्रेड कर रहा है। एक उत्तम वैल्यू भी स्टील भी है जो उन्नीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था लास्ट ईयर और आज वो ट्रेड कर रहा है पचपन पैसे के आसपास, मतलब ऑलमोस्ट आपका पैसा थ्री एक्स हो गया एक साल के अंदर। तो ये कुछ एग्जाम्पल है जो मैं आपके साथ बताना चाहता था कि हाँ पास में कुछ स्टॉक हमारे और मल्टीप्लाई हुए भी हैं। तो अब सर बोलोगे सर ये तो हुई बात पास्ट की, अब मुझे आप करंटली प्रेजेंट के बारे में बताओ कि मैं किस स्टॉक को बाय कर सकता हूँ। प्रेजेंट में मुझे कोई स्टॉक बताओ जो फ्यूचर में मल्टीप्लाई हो सकता है। देखो मैं आपके साथ करंटली आज एक ऐसे ही स्टॉक शेयर करने जा रहा हूँ, ठीक है, जो मुझे लगता है डेफिनेटली मल्टीप्लाई हो सकता है फ्यूचर में, और एक डेब्ट फ्री कंपनी है, करंटली पचास पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर आप चाहो तो उसको बाय कर सकती हो, ठीक है। मैंने खुद उसको बाय किया है, दिखाऊंगा मैंने कितने रुपए में बाय किया है, और आप भी उसको बाय कर सकते हो उसी प्राइस में, ठीक है। तो मैं आपको लेके चलता हूँ चार्ट में, उसी स्टॉक के चार्ट में, कि क्यों मुझे लगता है उस स्टॉक आपका मल्टी बैगर हो सकता है और आपको टू एक्स और फाइव एक्स रिटर्न डेफिनेटली देके जा सकता है नेक्स्ट वन और टू ईयर में, ठीक है। चार्ट आपके साथ शेयर करूंगा, चार्ट क्या मुझे कह रहा है। और एक और बात क्या ऐड करना चाहूंगा, बार बार बोलते रहता हूँ, penny stock देखो भाई जीरो भी हो सकती है और मल्टीप्लाई भी हो सकती है, इसलिए ऐसा अमाउंट लगाना जो आप अफोर्ड कर सकते हो लूज करने के लिए, ठीक है। मान लिया मैंने पाँच सौ रुपये हजार रुपये इन्वेस्ट कर दिया, जो आपकी मंथली सैलरी है, सैलरी का आपने आधा परसेंट एक परसेंट हिस्सा इन्वेस्ट कर दिया यहाँ पर, ठीक है। आप ये भी करके देखिए यार, अच्छा होगा, ठीक है।
आ, तो दोस्तों जो स्टॉक का नाम है वो है नाइसा कॉप करके स्टॉक है, ठीक है। जो भी इसका स्पेल होगा और जो इसका N S E या बी एस ई कोड होगा मैं आपको नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप रिसीव कर लेना। एक बार दोबारा रिपीट कर देता हूँ, स्टॉक का नाम नाइसा कॉप है। करंटली ये चौवन पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। आज भी इसने अपर सर्किट लगाया है। और मैं आपको सबसे पहले चार्ट दिखाने से पहले पहले मेरी जो बाइंग प्राइस है वो दिखा देता हूँ, राइट, ताकि आपको भी लगे कि कोई धोखा नहीं हो रहा है, ठीक है।
तो यार देख सकते हो मेरी जो बाइंग कॉस्ट है इसमें चौवालीस पैसे के आसपास है, चौवालीस पैसे के आसपास मेरी इसकी कॉस्ट है, एवरेज कॉस्ट, और करंटली चौवन पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है, ट्वेंटी टू परसेंट के आसपास की रिटर्न आ रही है। और एक बात बोलूँगा कि आप बोलोगे सर ये तो आपने अब बता रहे हो, मतलब जब ये अपर सर्किट पे स्टार्ट हो गया आपने पहले क्यों नहीं बताया। काइंड your information, मैं ये सब चीज़ें ट्विटर में पहले से दे, दे चुका होता हूँ, तो इसलिए मुझे आप ट्विटर में फॉलो कर लेना और टेलीग्राम में फॉलो कर लेना, ठीक है। ये सब चीज़ें ट्विटर में आपको पहले बता देता हूँ कि आपको किस स्टॉक में बाय करना चाहिए। और एक और बात बोलूँगा, कोई घबराने की टेंशन की जरूरत नहीं है, ये स्टॉक दोबारा से नीचे आएगा, ठीक है। penny stock की यही खासियत है कि आपको मौके मिलते हैं और डेफिनेटली जो मैंने बाय प्राइस किया ये आपको उससे भी नीचे मिलेगा, मतलब तीस पैसे बत्तीस पैसे भी मिल सकता है, ठीक है सर। तो आपको अगर ये चौवालीस चौवालीस पैसे के नीचे कभी दिखता है तो आप चालीस पैसे में इसको पहले बाय करो, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, जितना भी आप लगाना चाहती हो, लेकिन आपकी जो इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए वो आपकी कैपिटल का हिस्सा होना चाहिए, ठीक है। उसको पक्का फॉलो कर लेना जैसे अभी आपको बताया है, ठीक है। जो भी अभी तक आपको ज्ञान दिया था वो ज्ञान को ही फॉलो करना, उसके उसके बाद फिर वेट करना होता है, पेशेंसली प्रोसेस को फॉलो करना होता है, ठीक है। और एक और बात बोलता हूँ कि जो penny stocks है मैं आपको दो या चार स्टॉक कम से कम दूंगा, ठीक है, ट्विटर में ही दूंगा या वीडियो के माध्यम से बना के दे दूंगा कि चार पांच स्टॉक को मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ बताया कि उनमें से कुछ स्टॉक जीरो होंगे और कुछ स्टॉक टेन एक्स और टू एक्स भी हो सकती है। जैसे हमारा पी एस एल स्टॉक था वो मेरे ख्याल से सस्पेंड हो चुका है, ठीक है। तो इसमें मेरे बाद मेरे भी जो इन्वेस्टमेंट थी वो भी जीरो हो गई। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपको डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा, एक स्टॉक में नहीं लगे रहना पड़ेगा और आप अलग अलग अपना मनी मैनेजमेंट को अगर फॉलो करोगे तो कोई टेंशन नहीं है, अगर आप उसको नहीं फॉलो करोगे तो डेफिनेटली टेंशन हो सकती है, ठीक है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ उन सेट ऑफ रूल्स को फॉलो पक्का कर लेना। बाकी एक और बात बोलना चाहूंगा, जो वीडियोस बना रहा हूँ एजुकेशन पर्पस के लिए, आप अपनी रिसर्च ऐड कर लेना, उसके बाद डिसाइड करना आपको बाय करना है या नहीं करना है, ठीक है। मुझे लगता था मैंने इसको बाय किया है, ठीक है, दिखा देता हूँ चार्ट क्यों बाय किया है मैंने इसको डेली चार्ट में। अगर आप देखोगे स्टॉक काफी अच्छा सपोर्ट एरिया है इसका, यहाँ पर इसने ये बावन पैसे के आसपास, मुझे पता था ये एक बेस बना रहा है। अगर आप चेक करोगे यहाँ से एक बेस बनाया था सेवेंटी फोर पैसे का, उसके बाद छोटा सा लो बनाया जो दस पैसे बीस पैसे नीचे था, और उसने वही किया दोबारा ये बेस बनाने के बाद लो ब्रेक करने के बाद एक बेस बनाया अड़तीस पैसे का, वहां से दोबारा रिकवर कर रहा है और डेफिनेटली ये आराम से अस्सी नाइन्टी पैसे जा सकता है मेरे हिसाब से। लेकिन जो मेरा इसमें टारगेट रहेगा, ठीक है, मेरे हिसाब से ये कंपनी अच्छी है, डेट फ्री कंपनी। आपको मैं, जो ये कंपनी है वर्चुअली डेट फ्री है, तो डेफिनेटली आप इसमें पैसा लगा सकते हो मेरे हिसाब से, ठीक है। और इतना खास इतना अच्छा रिकॉर्ड इसका नहीं है, बस एक अच्छा खासियत है इसे डेट फ्री कंपनी है, इसी वजह से मुझे लगता है आप इसको फॉलो कर सकते हो।
प्रॉफिट एंड लॉस देख सकते हो कि ज़्यादा अच्छे खास इसके नहीं है, ठीक है। आ, और बाकी अगर कंपाउंड सेल्स ग्रोथ देखोगे लास्ट टेन ईयर की, वो इंक्रीज हो रही है as comparison last ten year की, ठीक है। तो अच्छा खासा इसका सेल्स का रिकॉर्ड है लास्ट दस सालों में। तो आने वाले दस पाँच सालों में इसका टर्न अराउंड हो सकता है अगर ये कंपनी बने रहती है मार्केट में, ठीक है। बाकी अगर रिटर्न ऑन इक्विटी देखोगे तो अच्छी खासी है, लास्ट टेन ईयर की सेवन परसेंट परसेंट है और लास्ट वन ईयर की वन परसेंट, तो काफी अच्छा है इसका रिटर्न ऑन इक्विटी, मतलब है रिटर्न ऑन इक्विटी में आपको रिटर्न मिल सकती है इसमें, ठीक है। आ, बाकी आ, इसकी अगर मैं इस, इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न बोलूँ तो अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की मैं बात करता हूँ तो इसमें अगर आप देखोगे शेयर होल्डिंग पैटर्न तो छब्बीस परसेंट प्रमोटर्स में होल्ड कर रहे हैं, बाकी सब इसमें पब्लिक है। पब्लिक मतलब आपका इंस्टीट्यूशन भी हो सकते हैं वो, और जनरल पब्लिक इसमें ऑलमोस्ट तीस परसेंट के आसपास है, ठीक है, जो काफी अच्छी बात है। जिसमें जनरल पब्लिक कम होती है वो अच्छी बात होती है, ठीक है। तो इसी वजह से मुझे लगता है आप स्टॉक को होल्ड और बाय कर सकते हो। बाकी अगर आपका कुछ खुद, खुद का कुछ विचार है, सुझाव है तो नीचे कमेंट करो, डेफिनेटली मैं उसको ऑब्जर्व करूंगा, चेकआउट करूंगा, ठीक है। बाकी आप चार्ट में लेके चलता हूँ, मेरा टारगेट क्या रहेगा इसमें, आपको टारगेट बता देता हूँ मेरे, ठीक है। मैंने आपको बता दिया है कि तरीका क्या है। अगर आपकी कॉस्ट पचास पैसे की एवरेज कॉस्ट है तो मैं एक रुपए के आसपास अपना जो कैपिटल इन्वेस्टेड है उसको निकाल लूंगा, उसके बाद वेट करूंगा एटलीस्ट इस पॉइंट में आने का, मतलब साढ़े चार रुपए तक आने का, मतलब साढ़े तीन रुपये साढ़े चार रुपये आराम से आ सकता है। अगर ये अपना मुझे अगर हंड्रेड परसेंट रिटर्न दिखा देता है तो मैं पहले हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट बुकिंग कर लूंगा, उसके बाद जो कैपिटल रहेगी मेरी या प्रॉफिट जो रहेगा मेरा, मैं उसको कैरी करूंगा चार रुपए के टारगेट के लिए। बाकी जो इसके आगे टारगेट रहेंगे मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। चार रुपए के टारगेट के लिए मैं इसमें वेट करूंगा। बाकी टारगेट तो मेरे इसमें थोड़े बड़े भी है, क्योंकि चार रुपए तो मुझे लगता है जाएगा, लेकिन ये मुझे लगता है कि चालीस रुपए भी जा सकता है। लेकिन एक और बात बोलूंगा कि जाने के लिए चालीस भी जा सकता है, लेकिन जीरो भी हो सकता है, तो उस बात को भी आप ध्यान रखना, ठीक है। उतना ही कैपिटल लगाना जितना अफोर्ड कर सकते हो लूज करने के लिए, उससे ज्यादा मत लगाना, ठीक है। तो ये स्टॉक था आपका नाइसा कॉर्प। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा कैसे आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करनी है और क्या क्या सेटअप रूल को फॉलो करना है। और डेफिनेटली ये मल्टी बैगर हो सकता है। आ, पचास पैसे के आसपास इसको बाई कर सकती हो। टारगेट मेरा इसमें चार रुपये का पहला टारगेट है, दूसरा टारगेट मेरा चालीस रुपये पैंतालीस रुपये के आसपास आता है, जो टारगेट आने में पाँच साल दस साल लग सकता है चालीस रुपये आने में, ठीक है। कंपनी अच्छी है, डेट फ्री कंपनी है और सेल्स ग्रोथ सात दस सालों की ऑलमोस्ट इंक्रीज हो रही है, तो डेफिनेटली आप उसको देख सकती हो। जो भी इसके लिंक्स होंगे, जो भी इसके सोर्स होगा, मैं नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप डेफिनेटली इसको चेकआउट कर लेना, फॉलो कर लेना। बाकी इससे रिलेटेड वीडियो चाहती हो और penny stock से रिलेटेड तो डेफिनेटली नीचे कमेंट करो, और अगर वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली शेयर करना दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप में शेयर करो, फेसबुक में शेयर करो, ग्रुप्स में शेयर करो, लाइक करो, ठीक है। जो करना है करो, पर करो, डिसलाइक भी कर सकते हो। अगर कुछ भी सुझाव है नीचे कमेंट करो। मिलता हूँ आपको अपने next video, till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.